Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसे DIY egg hair mask की वीडियो शेयर करूंगी जिसके रेगुलर यूज़ से आपके बालों में Shine ऐड होगी, हेयर फॉल कम होगा, आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ होगी, आपके बाल इतने सुंदर सॉफ्ट सिल्की शाइनी हो जाएंगे। तो इस मास्क को बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है, घर पर आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं। एज अ कंडीशनर ये वाला मास्क वर्क करेगा, इतने सुंदर आपके बाल हो जाएंगे, बिल्कुल सॉफ्ट सिल्की। जब आप टेंगल्स रिमूव करेंगे तो बिल्कुल भी हेयर फॉल नहीं होगा, टेंगल्स तो बिल्कुल भी आपके बालों में नहीं पड़ेंगे। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइज़, इस मास्क को बनाने के लिए आपको सिर्फ दो अंडों की ज़रूरत है और आलमंड ऑयल की। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं तो आप तीन अंडे भी ले सकते हैं और अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप एक अंडा भी ले सकते हैं। सिर्फ इसका लिक्विड पार्ट ही हमें यूज़ करना है, येलो वाला पार्ट हमें यूज़ नहीं करना, क्योंकि इसके यूज़ से ना बिल्कुल भी आपके बालों में स्मेल नहीं आएगी, एग की बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी, बिल्कुल आपको ऐसा फील नहीं होगा कि आपने अपने बालों पर एग लगाया है। तो इसीलिए सिर्फ आपको इसका लिक्विड पार्ट ही यूज़ करना है। अब मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ बजाज आलमंड ऑयल, इसकी कुछ ड्रॉप्स आपको ऐड करनी है। आप चाहें तो विटामिन ऑयल, विटामिन कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं, कोकोनट ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बजाज आलमंड ऑयल की कुछ ड्रॉप्स ऐड की हैं और मैंने दो अंडे लिए हैं अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग। तो इसके इसकी कुछ ड्रॉप्स आपको इसमें ऐड करनी है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है जब तक कि इसका बिल्कुल कलर चेंज नहीं हो जाता, इसमें बिल्कुल झाग नहीं आ जाती। आप विस्कर का यूज़ कर सकते हैं इसको अच्छी तरह से शेक करने के लिए। तो देखिए अच्छी तरह से इसे शेक करना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है, इसमें झाग नहीं आ जाती। अच्छी तरह से ये लेदर करना स्टार्ट कर देगा, तब तक हमें इसे इस तरह से शेक करते रहना है। इस मास्क के रेगुलर यूज़ से ना आपके बालों में इतनी Shine ऐड होगी, एज अ कंडीशनर ये वाला मास्क वर्क करेगा। आपके बालों में बिल्कुल भी टेंगल्स नहीं पड़ेंगे। जब आप टेंगल्स रिमूव करेंगे तो बिल्कुल भी हेयर फॉल नहीं होगा, आपके बाल बिल्कुल सॉफ्ट सिल्की शाइनी हो जाएंगे। अगर हेयर फॉल कम होगा तो आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी। इसे यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा इजी है, सिर्फ थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे बालों पर लगा कर रखना है। आफ्टर थर्टी मिनट्स आपको हेयर वॉश कर लेना है। तो देखिए इसमें कितनी अच्छी झाग आ गई है, इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो अब हमें इसे यूज़ करना है। बिल्कुल क्लीन बालों पर आपको इसे यूज़ करना है। आपके बालों में ऑयलिंग नहीं हुई होनी चाहिए, बिल्कुल क्लीन आपके बाल होने चाहिए। अगर आपने एक से दो या तीन दिन पहले हेयर वॉश किया है तब भी आप इस मास्क का यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा गंदे हैं, वन वीक हो चुका है कि आपने हेयर वॉश नहीं किया और आपके बालों में ऑयल भी लगा है, तो आप हेयर वॉश करने के बाद ही इसे यूज़ करें। तो मैंने कल ही हेयर वॉश किया था।
और मैं इस मास्क का यूज़ कर रही हूँ। जब मैंने बाद में हेयर वॉश किया ना तो मेरे बाल इतने ज़्यादा सुंदर हो गए। मेरे बालों में जब मैं कॉम्बिंग कर रही थी ना, इतनी आराम से कॉम्ब हो रही थी, नहीं तो पहले मैं कॉम्बिंग करती थी तो बड़े हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा होता था, टेंगल्स काफ़ी ज़्यादा पड़ते थे, बट अब बहुत ही आराम से कॉम्बिंग हो रही थी। वीक में एक बार आप इसका यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो दो बार भी यूज़ कर सकते हैं। आपको सिर्फ़ और सिर्फ इसके अच्छे रिज़ल्ट ही देखने को मिलेंगे। मैं रेगुलर ये वाला मास्क यूज़ कर रही हूँ, मुझे इसके इतने अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिले हैं। आप चाहे तो इसमें विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कर सकते हैं, कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ट्रस्ट मी गाइस, इसके रेगुलर यूज़ से ना आपके बाल इतने सुंदर हो जाएंगे, Shine आपके बालों में ऐड होगी। अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है या फिर आपने हाईलाइट्स करवाए हैं तो हाईलाइट्स करवाने के बाद ना बाल काफ़ी ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं, स्मूथनिंग करवाने के बाद भी बाल काफ़ी ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं। तो आप इस egg hairmask का यूज़ कर सकते हैं। इससे आपके बालों में Shine ऐड होगी, आपके बाल रफ़ बिल्कुल भी फील नहीं होंगे, लेंथ इंक्रीज़ होगी, हेयर फॉल कम होगा। तो देखिए स्कैल्प पर लगाया है मैंने और फिर मैंने लेंथ पर लगाया, थोड़ी सी मसाज की है। इसके बाद मुझे हेयर वॉश कर लेना है। होप गाइज आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। Thanks for watching.